नमस्कार। सरकारी कर्मचारियों के लिए सेवंथ पे कमीशन के साथ ही कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए थे, जिसके अंतर्गत एक प्रावधान ये भी किया गया था कि सेवंथ पे कमीशन लागू होने के बाद में जैसे ही सरकारी कर्मचारियों का DA बढ़कर 25 प्रतिशत होगा तो उसके साथ ही उस समय मिलने वाला HRA आठ, सोलह और चौबीस के स्थान पर नौ, अट्ठारह और सत्ताईस प्रतिशत HRA दिया जाएगा। वो HRA जिसकी घोषणा की जा चुकी है, लेकिन इसके साथ साथ एक और प्रावधान किया गया था कि जिसके अनुसार जब सेवंथ पे कमीशन के पश्चात HRA यानी कि DA 50 प्रतिशत हो जाएगा तो उसके साथ में HRA है जो 10, 20 और 30 प्रतिशत हो जाएगा। 50 प्रतिशत DA जनवरी 2024 से लागू हो चुका है और 50 प्रतिशत DA के साथ ही सरकारी कर्मचारियों को सेवंथ पे कमीशन के प्रावधान के अनुसार 10, 20 और 30 प्रतिशत दिए जाने का प्रावधान किया गया है। इसी कड़ी में एक महत्वपूर्ण विभाग की ओर से इस प्रकार के आदेश जारी किए गए हैं। आज हम देखेंगे कि किसके अंतर्गत और किन कर्मचारियों को इसका लाभ दिया जाएगा और HRA किन कर्मचारियों का 10, 20 और 30 प्रतिशत किए जाने का आदेश जारी हो चुके हैं। तो चलिए देखते हैं उस आदेश को जिसके अंतर्गत क्या कहा गया है। तो उसी कड़ी में ये आदेश है intelligence bureau government of India 12 अप्रैल 2024 का, और जिसका सब्जेक्ट है revision of rates of allowance with DA rate increase to 50 percent, मतलब प्रतिशत। ठीक है, आईबी हेडक्वार्टर ने ये आदेश जारी किया गया है जिसके अंतर्गत कहा गया है कि DA रेट पचास प्रतिशत हो गया है और 1 जनवरी 2024 से ये लागू है और DA रेट 50 प्रतिशत होने के साथ ही कुछ अलाउंस जो है वो अब एनेक्सर ए के अंतर्गत जो कहे गए हैं उसमें नेसेसरी एक्शन लेते हुए कुछ बदलाव किया गया है। उन एनेक्सर में से एक एनेक्सर जो मैंने आपको वीडियो के प्रारंभ में ही बताया है, हालांकि आईबी के अंतर्गत कुछ विशेष प्रकार के भत्ते हैं वो दिए जाते हैं, जैसे कि टफ, टफ लोकेशन अलाउंस है, उसके बाद में ये कन्वेंस अलाउंस है और इसके साथ special allowance for child for women with disabilities ये हो गया। इसके बाद में चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस हो गया और ये है पाँच नंबर पे जो अलाउंस है ये लगभग सभी सर्विसेज पर लागू होता है। कुछ सर्विसेज पर कुछ स्पेशल अलाउंस लागू होते हैं, लेकिन जो HRA है वो सभी कर्मचारियों पर समान रूप से लागू रहता है। तो इसमें कहा गया है कि जो सिटीज है क्लासिफिक क्लासिफिकेशन ऑफ सिटीज और टाउन्स है, जैसे एक्स वाई जेड कह सकते हैं, ए बी सी कह सकते हैं। वर्तमान में अगर रेट देखें तो एक्स या ए प्रकार की सिटी जो है महानगर है, वहां पर वर्तमान में जो HRA है वो DA पर बेसिक पर 27 प्रतिशत दिया जाता है और इसे बढ़ाकर अब कर दिया गया है 30 प्रतिशत, यानी कि तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। उसके बाद में दूसरे शहर जो महानगर से थोड़े छोटे हैं, यानी कि जो महानगर नहीं है, छोटे शहर है, तो ऐसी स्थिति में वहां पर है वो वाई श्रेणी के वो शहर है और वहां पर 18 प्रतिशत D HRA rate अभी चल रहा है, जिसे बढ़ाकर अब किया गया है 20 प्रतिशत। इसी प्रकार से सी या जेड प्रकार की सिटी, जो अन्य प्रकार जो अदर सिटी चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र ही क्यों ना हो, तो वो है वो 9 प्रतिशत HRA अभी चल रहा है, जिसे बढ़ाकर अब 10 प्रतिशत किया गया है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमारा जो DA है वो 50 प्रतिशत होने के साथ ही वर्तमान में जो 9, 18, 27 प्रतिशत HRA मिलता है सिटीज के अनुसार, जिसे बढ़ाकर 10 प्रतिशत, बीस प्रतिशत और तीस प्रतिशत किए जाने का प्रावधान किया गया है। तो ये आदेश है वो मुख्यतः आईबी का है, लेकिन जल्द ही ये आदेश है वो संपूर्ण विभागों पर लागू किए जाने का धीरे-धीरे इसकी प्रोसेस शुरू हो जाएगी। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओर से इस प्रकार के आदेश जारी किए जाएंगे अलग-अलग विभाग के लिए, उसके बाद में स्टेट गवर्नमेंट भी इस प्रकार के आदेश जारी कर सकती है। वर्तमान में लोकसभा लोकसभा इलेक्शन के चलते आदर्श आचार संहिता है, हो सकता है कि उसके बाद में जल्द ही इस संदर्भ में राजस्थान सरकार के राज्य कर्मचारियों के लिए भी प्रावधान किए जाए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।